तो दोस्तों जैसा कि आपको पता ही हुआ कि पबजी जो है अब ये इंडिया में पूरी तरह से बैंड हो चुका है और pubg Banned Hone Ke Baad जितने भी पबजी यूजर्स हैं, जितने भी पबजी लवर्स हैं, उनका अभी क्या हाल चल रहा है ये शायद आपको भी अच्छी तरह से पता होगा। अगर आपको इसके बारे में पता नहीं भी है तो यहाँ आप उसे देख सकते हो। तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया है कि pubg Banned Hone Ke Baad जितने भी पबजी के प्लेयर थे, जितने भी पबजी के लवर थे, उनका अभी क्या हाल चल रहा है। तो इसलिए दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में पबजी की कुछ ऐसे अल्टरनेटिव गेम के बारे में बताएंगे जिसको आप पबजी की जगह पे खेल सकते हो, यानी कि पबजी की जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हो और पबजी जो इंडिया में बैन हुआ है उसकी कमी को आप पूरा कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों ये जितने भी गेम्स हैं मैं आपको इस वीडियो में दो या तीन गेम के बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा और जब आप इस गेम को प्ले करोगे, जब आप इस गेम को खेलोगे तो आपको मैं एक चीज़ की गारंटी देता हूं कि ये पबजी से भी आपको बेहतर लगेगा। वैसे तो दोस्तों पबजी की जो पॉपुलैरिटी थी, पबजी की तरफ जितने भी लोग अट्रैक्टिव थे, पबजी के जितने भी प्लेयर्स हैं वो बहुत दिनों से पबजी को खेल रहे थे, इसीलिए शायद उनको पबजी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता होगा। लेकिन दोस्तों जब आप इस गेम में से कोई भी गेम को आप अपने मोबाइल में प्ले करोगे, आप, आप इस गेम को खेलोगे तो कुछ दिनों बाद आपको ये पबजी से भी बेहतर लगने लगेगा। क्योंकि दोस्तों कोई भी अगर गेम आप शुरू में खेलते हो तो शायद वो आपको उतना बेहतर नहीं लगेगा, लेकिन जब उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ जाती है, जब उसके यूजर्स बढ़ जाते हैं, लोगों के अंदर जिस गेम का क्रेज बढ़ जाता है, तो वो गेम अक्सर लोगों को ज़्यादा पसंद आती है। तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो में हम आपको दो तीन ऐसे पबजी के अल्टरनेटिव गेम बताने वाले हैं जिसको आप पबजी की जगह पर खेल सकते हो और पबजी बैन होने की जो कमी है आप उसे पूरा कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट से अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और अब हम आपको बताते हैं वो पबजी की जो दो तीन गेम्स अल्टरनेटिव है जिसे आप अपने मोबाइल में पबजी की जगह पे खेल सकते हो उसके बारे में। तो दोस्तों pubg Banned Hone Ke Baad pubg game का जो सबसे पहला अल्टरनेटिव गेम है वो है शैडो गन लेजेंड्स। ये गेम आपको प्ले स्टोर पे आसानी के साथ देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इस गेम की जो सबसे खास बात है वो ये है कि पबजी जब से बैन हुआ है, पबजी के बैन होने के बाद एक दिन में इस गेम को प्ले स्टोर से लोगों ने एक मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इस गेम को डाउनलोड किया है। और वैसे दोस्तों अगर हम बात करें इस गेम की साइज़ की तो ये गेम आपको लगभग एक जीबी में देखने को मिल जाएगा। और साथ ही ये जो शैडो गन लेजेंड्स है इस गेम में आपको हाई डेफिनेशन ग्राफिक का भी ऑप्शन मिल जाएगा। और ये जो शैडो गन लेजेंड्स गेम है प्ले स्टोर पे अभी जो इसकी रेटिंग है वो लगभग 4.2 स्टार की है। तो दोस्तों इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये गेम कैसा होगा। तो दोस्तों आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, पबजी की जगह पे ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों फिलहाल के लिए बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे की ओर और, अब हम आपको बताते हैं पबजी का जो दूसरा अल्टरनेटिव गेम्स है उसके बारे में। तो दोस्तों पबजी का जो दूसरा अल्टरनेटिव गेम्स है वो है कॉल ऑफ ड्यूटी, और शायद आपको इसके बारे में पता भी होगा। दोस्तों वैसे तो ये जो गेम है ये बहुत ही पॉपुलर गेम है, पबजी था उस वक्त भी। तो कॉल ऑफ ड्यूटी को भी आप पबजी की जगह पे खेल सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम है ये भी एक बहुत ही पॉपुलर गेम है। अभी तक जितने भी पबजी के अल्टरनेटिव गेम्स है ये सभी में टॉप लेवल का गेम है कॉल ऑफ ड्यूटी। और क्योंकि दोस्तों ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम है इस गेम के अभी जो यूजर है लगभग एक करोड़ से भी ज़्यादा है, और इस गेम की जो प्ले स्टोर पर अभी रेटिंग है फोर पॉइंट फाइव स्टार की है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये गेम कैसा है। तो दोस्तों आप इसे पबजी की जगह पर एक बार जरूर ट्राई करना, ये भी आपको हंड्रेड परसेंट पसंद आएगा ही आएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं पबजी के जो तीसरी अल्टरनेटिव गेम्स है उसके बारे में। तो दोस्तों पबजी का जो तीसरा अल्टरनेटिव गेम्स है वो है बैटल प्राइम ऑनलाइन। और ये जो बैटल प्राइम ऑनलाइन गेम्स है इसमें आपको लो डेफिनेशन से लेकर हाई डेफिनेशन की ग्राफिक, साउंड और गेम प्ले का ऑप्शन आपको मिल जाता है। और इस गेम की जो साइज है वो लगभग 1.4 जीबी की है। तो दोस्तों पबजी की जगह पे आप इस गेम को भी खेल सकते हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस गेम की जो अभी यूजर है इंडिया में लगभग दो मिलियन से ज़्यादा है। और इस गेम की जो सबसे खास बात है वो ये है कि इस गेम को इंडियन में अभी एक मिलियन से ज़्यादा लोगों ने एक दिन में इसे डाउनलोड किया है। और वैसे दोस्तों अगर हम बात करें इस गेम की अभी रेटिंग की, तो प्ले स्टोर पे इसकी जो अभी रेटिंग है वो 4.2 स्टार की है, या आप जाके प्ले स्टोर पे भी देख सकते हो। दोस्तों ये जो गेम है बैटल प्राइम ऑनलाइन ये भी बहुत ही एक मोस्ट पॉपुलर गेम है। अभी तक जितने भी पबजी के अल्टरनेटिव गेम्स हैं उनमें से भी ये टॉप लेवल की एक गेम है जिसे आप पबजी की जगह पे खेल सकते हो। तो दोस्तों जब आप ये सभी गेम को आप अपने मोबाइल में खेलोगे तो हो सकता है कि आपको ये सभी गेम में पबजी जितना मज़ा नहीं आएगा, लेकिन दोस्तों मेरा यकीन मानो कि जब आप इस गेम को अपने मोबाइल में थोड़ा दिन खेल लोगे उसके बाद में आपको ये गेम्स पबजी से भी ज़्यादा बेहतर लगने लगेगा। तो ये थी दोस्तों कुछ पबजी के अल्टरनेटिव गेम्स जिसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पबजी के जितने भी अल्टरनेटिव गेम्स बताए हैं वो सभी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। तो इसलिए दोस्तों आप भी ये तीनों गेम को आप एक बार ज़रूर ट्राई कर लेना, हो सकता है कि आपको ये तीनों गेम में से कोई ना कोई गेम में आपको पबजी जितना मज़ा ज़रूर आएगा। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो पबजी के जितने भी अल्टरनेटिव गेम्स है उससे रिलेटेड। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर डेली ऐसे ही आपके लिए नई यूजफुल वीडियो लाते रहते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, मिलते हैं फिर से एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में।